हे गाइस वेलकम बैक तो मारे चैनल तो गाइस इस वीडियो में आपको exact करफॉर्म वो डिवाइस बताने वाला हो जिन डिवाइस में फेबरुवारी का 2020 लेटेस्ट अपडेट मिलने वाला है मतलब इस महिने में कौन-कौन से डिवाइस को officially फेबरुवारी का अपडेट मिल को एक ट्विस्ट एक गुड़ न्यूज है एक खुश कवरी है जो आप लोग सुनके ज़रू खुश हो जाओगी सो इस वीडियो को अभी लाइक कर दो आपके लाइक से बहुत जादा मोटिवेशन मिलता है अगर आपने वीडियो सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्रा होता है तो गैस उस पर जो है मैं वीडियो बनाने की भी कोशिश करूंगा सब्सक्राइब नीचे कमेंट कर देना अगर आपको कोई कोश्चन है या फिर आपको कुछ समझ में नहीं आता है लोग रियल्मी अपडेट पॉलिसी की अनुसार चलेंगे जो पॉलिसी है जो गै i and 5s जिन डिवाइस के गैस मैंने आपको नाम ली है और जिन डिवाइस को आपने वीडियो में अभी देखा है उन सभी डिवाइस को ऑफिशली फेबरवारी अपडेट मिले इन डिवाइस को अपडेट मिलने के पीछे दो मोटे-मोटे रिजन है सबसे पहले तो गैस अग तो continuously आपको 6 मेने पहले back-to-back update में अगर आपको अभी तक realme update policy नहीं पता चली है तो guys मैं आपको बता देता हूँ realme का जो भी इंडिया में smartphone launch होगा जो पहले smartphone launch होए जो आने वाले time में future में launch होगे उन सभी के लिए 24 मनत तक officially realme के तरब से सभी realme smartphone के लिए update ओल आउट किये जाएगे बट यहाँ पर timeline थोड़ा update हुआ है थोड़ा timeline चेंज हुआ है जो पहले 6 मैने होगे मतलब जो भी smartphone launch होता है उसके बाद जो पहले 6 मैने होगे उस device के लिए उसमें आपको back to back 6 मैने में 6 update मिलेगे no doubt आपको 6 मैने में 6 update confirm मिलेगे बट उसके बाद जो 7 से लेके 24 तक का सफर होगा जो 24 तक का timeline होगा उसमें आपको 2 मैने में एक update मिलेगा तो यहाँ पे आपको 24 मन तक update मिलेगे बट जो पहले 6 मेने होगे उसमें आपको 6 update मिलेगे देन उसके बाद जो 24 मन तक जो मन्त होगे उसमें जो है आपको 2 मेने में एक update मिलेगे तो guys realme update policy के अनुसार चले तो बहुत सारे device इंडिया में अभी लाँच हुए जिने 6 मेना होने का बाकी है तो यार जो update policy है 6 मेना आपको पहले continuously update दिया जाएगा तो obviously इन सभी device को तो continuously 6 मेना पहले update मिलने वाल है अगर update नहीं मिलता है तो जो update policy है वो damage हो जाएगी इसलिए guys यहाँ पे जो है आपको confirm इन सभी device में officially February का update मिलेगा और जोस्तो बात कीज़ाए इस list में जो पुराने device है उन्हें ये update क्यों मिल रहा है तो guys ये सभी device premium device है इसलिए इन सभी device में February का ये update मिलना बहुती ज़ादा ज़रूरी है दोस्तों February के update में इन सभी device में कुछ special changes है जो बहुती ज़ादा ज़रूरी है अगर आपने अभी तक guess नहीं किया या फिर आपको याद नहीं आ रहा तो मैं आपको बता देता हूँ कि आपको February के update में इन सभी device में वो wifi calling option का support मिलेगा दोस्तों कुछी दिनों पहले मैंने वीडियो बनाई थी वो wifi calling option के timeline के उपर जो officially realme community पे announce हुआ था और जो मादो सेट है उन्होंने guys अपने QN episode में release किया था timeline कि वो wifi calling option की इस हिसाब से rollout किया जाने वाला है और दोस्तों यह सेकंड मोठा रिजन है update मिलने के पीछे February में कौन-कौन से device को officially update मिलने वाला है तो यह सेकंड 20 मोठा रिजन है जो मैं आपको बताने वाला है दोस्तों अगर आप वो wifi calling option का timeline देखोंगे तो यहां पे जो है आप लोग देख सकते हो रियल्मी X2, Realme X, Realme 5 Pro, Realme 3 Pro and Realme 55i and 5is को officially February में वो wifi calling option मिलने वाला है यही special change है यही twist है जो आपको February update के साथ इन सभी device में मिल जाएगा यहां पर गाइस अगर बात की जाए Realme X2 Pro की तो यहां पर यह भी गाइस अभी फिलाल नया launch device है तो इसे January का update मिल चुका है होने का है तो छे मैना continuously update रोल आउट किया जाएगा अगर देखा जाए तो एक्स टू प्रो को शायद कुछी दिनों पहले update मिला था January में यहां पर फिबरुवारी का update तो मिलना यहां बट जो यह update है वह फिबरुवारी के एंड तक रोल आउट किया जाएगा तो अगर कुछ किसी चीज में अगर आप confusion हो तो नीचे मुझे कमेंट कर सकते हो मैं आपको reply देनी की जरूर कोशन करूंगा 100% reply दूँगा अगर आपको कोई अलग डिफरेंट्स हवाल है तो नीचे कमेंट कर सकते हो मैं आपके कमेंट के ओपर वीडियो बनाने के भी कोश अबत के कर दो।